नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर। मैं हूं नवीन चौहान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन कानून, जो कृषि कानून थे जिन पर जबरदस्त बहस विरोध चल रहा था, वो वापस ले लिए। उसके बाद हर कहीं किसान बड़ा खुश नजर आ रहा है। वैसे सवाल यह है कि किसान को मिला क्या? एक साल पहले कानून आए, लागू नहीं हुए, अब वापस हो गए। किसान तो जहां था वहीं है। ऐसे में आज हम आपके लिए कुछ पॉजिटिव स्टोरी भी लेकर आए। सिर्फ विरोध करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि आपको एक कदम आगे बढ़ना होगा। और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए डॉक्टर सेठपाल जी मौजूद हैं, जो एक किसान हैं। पेशा उनका किसानी है, लेकिन किसानी के दम पर ही पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम ने उन्हें सम्मानित भी किया हुआ है। आज उनके खेत में हम आए हैं, लिहाजा उनसे बातचीत करेंगे। और सबसे पहले मैं सेठपाल जी आपका स्वागत करता हूं Headlines India पर। और मैं जानना चाहता हूं कि ये जो तीन कानून रद्द हुए, इसके बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, और क्या प्रधानमंत्री मोदी पर जो लगातार प्रेशर था इन कानून को लेकर, क्या ये बिल्कुल सही फैसला है और प्रधानमंत्री मोदी ने किसानों का बड़ा सम्मान रखा है क्या?
नमस्कार। देखिए, मैं सबसे पहले तो आज इस बात के लिए दुखी हूँ, जो एक साल पहले हमारे प्रधानमंत्री जी ने तीन कृषि कानून लेकर के आई थी सरकार, उसमें जब से विरोध विपक्षी लोग, तमाम तरह के कुछ किसान संगठन भी उस पर ऊपर विरोध कर रहे थे।
हम्म
मेरा मानना यह है, जब तक किसान के खेती में बदलाव नहीं आएगा, आज प्रधानमंत्री जी ने कृषि कानून तीनों वापस ले लिए हैं, ये वापस नहीं होने चाहिए थे।
हम्म हम्म हम्म
जब तक किसान को उसकी फसल का मुनासिब दाम नहीं मिलेगा, जब तक किसान उद्यमी के रूप में नहीं सोचेगा, जब तक किसान के पास में कोई कॉन्ट्रैक्टर नहीं आएगा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग नहीं होगी, जब तक हमारे कोल्ड स्टोर की चैन नहीं बनेगी, कोई उद्यमी नहीं आएगा, तब तक किसानों का भला होने वाला नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। तो ये विरोध फिर क्यों था? सरकार तो कानून लेकर आई थी, विरोध कहाँ हो गया था वो तो? या या ये कहा जा सकता है कि किसान जो थे या जो लोग वहां पर थे वो समझ नहीं पाए या उनको समझाया सही से नहीं गया। आज खुद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हो सकता है कि हम अच्छे से नहीं समझा पाए हों, हमारी गलती रह गई हो।
नहीं, ये बात सही है, चूंकि जो आम धरातल से रूट लेवल से जुड़ा हुआ किसान है उसने उसका कभी विरोध नहीं किया। जो हमारे किसान संगठन थे, कुछ राजनीतिक लोग थे, उन्होंने एक मुद्दा बनाया, राजनीतिक मुद्दा।
हम्म
इसमें इसमें सरकार ने भी पता नहीं क्यों कहीं ना कहीं दबाव में आकर के या किस तरीके से है उसमें कृषि कानून वापस लिए हैं। ये कृषि कानून वापस नहीं होने चाहिए थे। देखिए, जहाँ तक इसमें कृषि कानून में एमएसपी का सवाल था, या किसान जब कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद एसडीएम के यहाँ अदालत में जाता था, उसके पास सरकार ने कहा था कि भाई हम लोग इसमें मजिस्ट्रेट के यहाँ पे भी उसमें जाकर के उसका ऑप्शन रखेंगे। अच्छा, किसान सरकार ने बार बार कहा भाई आइए बैठिए, काला बताइएगा इसमें, लेकिन कोई भी उसमें विरोध केवल एक ही मात्र वो थी कि कर, तीनों कृषि काले कानून वापस होने चाहिए, बस।
चलिए सेठपाल जी, अब तो कृषि कानून जो थे वो वापस हो गए और अब सवाल यह है कि किसान का भला कैसे होगा। आपको इस वक्त मैं इनके खेत में हूँ सेठपाल जी को, और मैं खेत दिखाना चाहूँगा। इधर इधर अगर आप देखें तो ये सिंघाड़ा है, उधर कमल है, जो कमल की खेती होती वो है, और इधर अगर दिखाऊं तो यहाँ पर भी सिंघाड़ा नज़र आ रहा है। उधर अगर बात करूँ तो गन्ना नज़र आ रहा है, और यहाँ पर रोहित ये वाली तस्वीर भी दिखाइए, ये आप देख रहे हैं कि ये गन्ना है और गन्ने के बीच में जो आप फसल देख रहे हैं, जो पौधे देख रहे हैं छोटे-छोटे, वो आलू है, यानी आलू की खेती इन्होंने यहाँ पे की है। उधर देखेंगे तो वहाँ पर भी गन्ना नजर आ रहा है। तो सेठपाल जी, ये बड़ी वैरायटी आपने अपने खेत में लगाई हुई है। सवाल ये है कि और किसान मजबूर है क्या, वो क्यों नहीं लगा पा रहे ये बात उनको, या उनको कोई बताने वाला नहीं है, या वो उनको इतनी समझ नहीं है कि इनसे कैसे कमाई की जाएगी, कैसे अपनी मेहनत मजदूरी निकाली जाएगी, क्या कहेंगे?
देखिए देखिए चौहान साहब, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ। जब तक किसान उद्यमी की तरफ सोच नहीं रखेगा, जब तक किसान अपनी खेती को कृषि विविधीकरण की तरफ नहीं ले जाएगा, जब तक बैठ करके वे मंथन नहीं करेगा कि मुझे किस तरीके से खेती करनी है। हमने ये जो आप देख रहे हैं, ये हम इस खेत में हमने कमल की खेती की है, इससे हमें कमल का फूल मिला है, कमल गट्टा मिला है, आगे जाकर के हमें कमल ककड़ी भी मिलेगी।
हम्म हम्म
और जैसे जैसे हमारा उत्पादन कम हुआ, इसमें हमने सिंघाड़ा डाल दिया, इसमें सिंघाड़ा भी मिल रहा है।
हम्म
ये हमारा प्लेन खेत है मात्र, इस खेत का लेवल और इस खेत का लेवल सेम है, मात्र एक से डेढ़ फीट पानी है। और ये जून से लेकर के दिसंबर तक मैं समझता हूँ कोई भी ऐसी फसल नहीं है जो इस जितना मुनाफा देती है। जैसे आपने गन्ने की बात की, गन्ने के साथ हमने आलू लगाया है, आलू के साथ में परली तरफ जो खाली देख रहे हैं उसमें मैंने मसूर लगाई है। तो इसमें दलहन का भी तिल, दलहन का भी समावेश हो गया। ये जितना हमारा ये हम देख रहे हैं, इसके किनारे पे हमने केला भी लगाया है, आड़ू भी लगाई है।
मतलब मैं ये मान सकता हूँ जो ये गन्ना मैं आपका देख रहा हूँ जो अब छिलने के लिए कटने के लिए तैयार है, इसमें भी आपने पहले ऐसी ही खेती की थी।
देखिएगा जो गन्ना देख रहे हैं आप हमारा सामने, इसमें पिछले साल प्याज, लहसुन, छप्पन कद्दू और आलू की खेती हमने इसमें की थी। और ये अभी हमारा तैयार है कटने के लिए, बिल्कुल अभी इसकी पर्ची आनी शुरू होगी, क्योंकि ये सितंबर सोइंग है, ये भी हमने सितंबर में बोया है।
हाँ।
इससे पहले इस खेत में खीरा था, उसके बाद हमने लौकी ली मचान के ऊपर, फिर हमने कद्दू लगाया, कद्दू के बाद फिर हमने इसमें ये चूँकि फसल चक्र भी।
हम्म। तो सेठपाल जी सवाल यही है, जब आप इतना सब कुछ लगा रहे हैं तो आम किसान क्यों नहीं कर पा रहा, या उसको कौन समझाएगा? सरकार कहीं विफल है, या आपको लग रहा है कि जो कनेक्टिविटी सरकार के लोगों को, उनके नुमाइंदों को, उनके कर्मचारियों को करनी थी वो करने में विफल है, इसलिए सरकार किसान जो है वो पीछे रह गया?
देखिए, जब तक मैंने एक बात कही, जब तक किसान बैठ करके मंथन नहीं करेगा, चिंतन नहीं करेगा, उद्यमी की तरफ सोच नहीं रखेगा, हमारा किसान केवल गन्ना, गेहूं और धान उनकी तरफ और सरकार के एमएसपी के ऊपर फिर निर्धारित रहता है। एमएसपी पे जैसे गन्ना सरकार ने साढ़े तीन सौ रुपये क्विंटल कर दिया, कोल्हू में ढाई सौ, दो सौ पचास रुपये है। तो वो तो जब मांग और आपूर्ति का नियम है, जब हम आ, मांग ज़्यादा होगी, आपूर्ति कम होगी तो निश्चित रूप से रेट बढ़ेंगे। तो हमें किसान को जहाँ तक
मतलब आप इन कानूनों के पक्ष में खड़े थे,
देखिए हम इन तीनों कानूनों के पक्ष में खड़े थे।
अब आपको लग रहा है कि ये गलत हो गया।
हाँ, ये गलत हो गया है।
मतलब किस संदर्भ में आप कह रहे हैं, या आप ये कह रहे हैं कि भाई किसान तो जहां था वहीं रह गया?
नहीं, जहाँ किसान तो जहाँ खड़ा था, कल खड़ा था, आज फिर वहीं का वहीं खड़ा रहेगा।
हाँ।
जो एक आस बंधी थी हमें, भाई हमारे पास में कॉन्ट्रैक्टर आएगा, नई हमें खेती कराएगा, नई बीज देगा, न, नया वो सब कुछ करेगा, उसमें हम नई नई खेती करेंगे, हम हमारे पास कोल्ड स्टोरेज की चैन होगी, किसान अपना माल जो, चूँकि जब फलों में एकदम फलों में हमारा उत्पादन आता है, गेहूं है, धान है, या हमारी सब्जी की खेती है या फलों की खेती है, यदि हम उसको स्टोरेज में रखेंगे तो जो फ्लड मार्केट में एकदम से आता है वो ना आकर के धीरे धीरे मिलेगा।
लेकिन सवाल तो ये था, किसान तो इसलिए विरोध कर रहा था कि अडानी और अंबानी उनका जो सारी फसल है वो पहले खरीद के अपने गोदाम में भर लेंगे, किसान बाद में ना कहीं बेचने का रहेगा, मंडियां बंद हो जाएंगी, हाहाकार मच जाएगा, महंगाई का स्तर बहुत ऊपर हो जाएगा। ये कारण था उनका तो भी वो।
नहीं देखेगा, अडानी और अंबानी तो आज भी वो जो खरीदना है उनको उसमें भी खरीदेंगे। कल यदि उसका जो वो उनको करना था, जो उत्पाद किसान के खेत में पैदा करके उनको कॉन्ट्रैक्ट लेना था, जो किसान को लाभ मिलना था, उस लाभ से हम लोग वंचित हो गए। रही मंडी की बात है, ना कल कल मंडी ख़त्म हो रही थी, ना आज मंडी ख़त्म हो रही है। किसान का शोषण भी वहीं पे उन्हीं प्राइवेट मंडियों में जो है किसान का शोषण वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त होता है।
अब आपको क्या दिखा रहा है, पॉलिटिकल सवाल है क्योंकि चुनाव नजदीक आ रहे हैं, आपको क्या दिख रहा है, ये सरकार अगर मैं कहूँ किसानों के पक्ष में रही या पूरी तरह से विफल रही? बिल्कुल ईमानदारी से आपसे पूछ रहा हूँ।
देखिएगा, जहाँ तक किसानों के पक्ष की और उसकी बात है, कानून व्यवस्था बहुत अच्छी रही। जहाँ तक किसान के हमारी सरकार ने वादा किया था कि हम गन्ने की पेमेंट, चूँकि पश्चिम उत्तर प्रदेश गन्ने की चर्चा के बिना नहीं हो सकता, सरकार ने वादा किया था कि हम पंद्रह दिन के बाद गन्ने की पेमेंट हम दिलाएंगे, उस चीज़ में किसान से वो विफल रही है सरकार।
हाँ, विफल रही।
जहाँ तक एमएसपी पे धान की समस्या है, गेहूं की समस्या है, जब तक सरकारी धान में तो इतने नॉर्म्स हैं, इतने नियम कायदे कानून हैं उनके, पचास परसेंट के मैं कहता हूँ सत्तर प्रतिशत किसान का तो एमएसपी पे बिक ही नहीं पाता।
हम्म
और जो गेहूं गेहूं में थोड़ा सा ठीक रह जाता है, अगर उसके बाद भी अगर सरकार की जब कांटे बिक जाते हैं, गेहूं का रेट दो हज़ार पचास रुपये क्विंटल, मार्केट में बिक रहा है गेहूं पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये।
हम्म
उसके पीछे एक बड़ा और सबसे बड़ा कारण है, हालांकि सरकार किसी और एंगल से सोचती है, हम किसी किसान के पीछे जितना भी हमारा कोटे में राशन आ रहा है, सरकार पाँच रुपये प्रति यूनिट के हिसाब से एक महीने में दो बार, एक बार फ्री में, एक बार दो रुपये तीन रुपये के हिसाब से दे रही है।
हम्म।
वो राशन जिस दिन ग्राम पंचायत में राशन डीलर के यहाँ राशन बिकता है, उस दिन ग्राम में छोटा हाथी वाला, पिकअप वाला, मोटरसाइकिल वाला, साइकिल वाला वो फेरी लगाता है, कोटे के चावल बेच लो, कोटे गेहूँ, वो सारा का सारा हमारा राशन मिल करके मार्केट में जाता है।
हम्म।
उसने हमारी फसल डाउन कर दी। मेरा मेरा एक सवाल ये है, हम चाहते हैं किसानों को आप उन गरीब आदमियों को राशन दो, लेकिन यदि हम उसको सब्सिडी के रूप में उनके खाते में पैसा दें और फिर वो खरीदें, तो शायद किसान की हालत यहाँ पर भी जो हमें ये मंदा हो रहा है उसमें भी सुधरने का काम हो।
हम्म। उसमें सुधार हो जाएगा। अब आपको क्या दिख रहा है? एक तरफ तो ये योगी आकर अभी लगे हुए हैं, साढ़े चार साल पाँच साल उनको होने वाले हैं, दूसरी तरफ तमाम पार्टियां हैं, और क्या ये किसान का मुद्दा जिस तरीके से चल रहा था, जिस तरीके से इस पर राजनीति होती है, बड़ा झटका लगा है, और आप लोग क्या सोचते हैं, बेहतर आपको अब कौन दिखाई दे रहा है?
देखिएगा, ये तो जनता जनार्दन की बात है। पाँच साल तक पिछली सरकारों को भी देखा है, इस सरकार को भी देखा है, और इसमें कानून व्यवस्था की जो स्थिति थी, पहले की कानून व्यवस्था की जो थी, और जितना तमाम तरह ये देखो उसके बारे में मैं तो कुछ नहीं कह सकता क्योंकि जनता की वो है, लेकिन हर आदमी है, इन्होंने अच्छा काम किया होगा तो इनको सरकार बनेगी, अगर उनके लोग बाग इनके कंपेरिजन में जा कर के उनको देखेंगे तो उसकी उसके बारे में इसमें तो मेरा अपना कोई ओपिनियन नहीं है।
हम्म। हम्म। चलिए चलिए, तो सेठपाल जी जी ने साफ तौर पर बड़े ही शानदार तरीके से बताया कि आखिरकार क्या कारण है कि किसान आज पीछे है। आप अपनी राय जरूर रखिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जुड़ रहिए हेडलाइंस नेटवर्क के साथ, क्योंकि इसी तरीके से मुद्दे की बात होती रहेगी। नमस्कार।